Namashkar Dosto, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा reverse forward starter के indication lamp का connection के बारे में है। दोस्तों, ये जो आप सर्किट डायग्राम देख रहे हैं, ये हमारा reverse forward starter का control wiring है, ठीक है। इसको मैंने लास्ट Video में explain कर दिया हूँ कि किस प्रकार से reverse forward starter का connection किया जाता है। दोस्तों, यदि आप सीखना चाहते हैं कि किस प्रकार से हम इसका connection करते हैं तो उस Video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो हमारा reverse forward starter होता है उसमें हमें चार indication lamp का उपयोग करना पड़ता है। पहला तो ट्रिप indication lamp, ठीक है। जो हमारा ट्रिप indication lamp होता है वो ऑरेंज कलर का होता है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर हम एक रिवर्स के लिए ऑन indication lamp का उपयोग करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो हमारा ऑन indication lamp होता है वो रेड कलर का होता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर हम एक और indication lamp का उपयोग करते हैं जो कि फॉरवर्ड indication lamp होता है, ठीक है। यदि हमारा मोटर रिवर्स डायरेक्शन में चलता है तो हमारा रिवर्स indication lamp ग्लो करेगा, और यदि हमारा मोटर फॉरवर्ड डायरेक्शन में चल रहा है तो हमारा फॉरवर्ड indication lamp ग्लो करता है, ठीक है। उसके बाद यदि हमारा मोटर बंद है तो यहाँ पे एक ऑफ indication lamp ग्लो करेगा, ठीक है। तो इन्हीं चारों indication lamp का हम किस प्रकार से इसी स्टार्टर में connection करेंगे उसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमारा ट्रिप indication lamp है उसका connection करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये जो हमारा ट्रिप indication lamp है वो कब ग्लो करना चाहिए? जब हमारा मोटर ट्रिप होता है। और मोटर को ट्रिप कौन कराता है? जो हमारा ओवरलोड रिले होता है, ठीक है। तो हमें क्या करना होता है कि ये जो ओवरलोड रिले है इसका जो 97 नंबर टर्मिनल और 98 नंबर टर्मिनल है उसका उपयोग करना पड़ता है, ठीक है। ये दोनों कॉन्टैक्ट एनओ कॉन्टैक्ट होते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हमारा मोटर ट्रिप होता है तो क्या होगा, ये एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बन जाएंगे और पावर सप्लाई को आगे फ्लो होने देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, देखिए दोस्तों, किसी भी indication lamp का यदि आप सर्किट बना रहे हैं तो उसके लिए आप हमेशा एमसीबी के आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करें, ठीक है। तो हम क्या करते हैं कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके ये जो 97 नंबर का टर्मिनल था उससे कनेक्ट कर दिया। यहाँ पे वायर कनेक्ट किए हैं, इसका मतलब ये है कि हमने यहाँ पे ही कनेक्ट कर दिया, ठीक है। बस मैंने यहाँ पे शो कर दिया हूँ, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट था उसको हमने इनकमिंग पावर सप्लाई दे दी है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि ये जो 98 नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इस indication lamp को फेज सप्लाई दे देंगे, ठीक है। उसके बाद ये जो हमारा ट्रिप indication lamp है इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये जो हमारा indication lamp था यानी कि ट्रिप indication lamp, इसका connection कंप्लीट हो गया, ठीक है दोस्तों। अब दोस्तों देखिए, अब यदि हमारा मोटर बंद है तो हमारा जो ऑफ indication lamp है वो ग्लो होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। यहाँ पे जो हमारा मोटर है वो कब बंद होगा, तो देखिए यहाँ पर हम दो डायरेक्शन में मोटर को चलाने के लिए दो कॉन्टैक्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं, एक रिवर्स कॉन्टैक्टर और एक फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर, ठीक है। यदि ये दोनों कॉन्टैक्टर बंद है तभी हमारा जो ऑफ indication lamp है वो ग्लो होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम इन दोनों कॉन्टैक्टर का इंटरलॉकिंग लेके इस indication lamp को connection करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा कॉन्टैक्टर थे यानी कि रिवर्स कॉन्टैक्टर, ठीक है, इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसका उपयोग करेंगे, ठीक है। रिवर्स कॉन्टैक्टर और जो फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर है दोनों का एनसी कॉन्टैक्ट यूज़ करना है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे पावर सप्लाई लेके आने के लिए हम क्या करते हैं कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और ये जो हमारा एनसी कॉन्टैक्ट था इसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमारा रिवर्स कॉन्टैक्टर था इसके एनसी कॉन्टैक्ट पे हमने वायर को कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब जो इसका आउटगोइंग टर्मिनल है यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमें ये जो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर है इसके एनसी कॉन्टैक्ट में कनेक्ट करना है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करते हैं और इसके एनसी कॉन्टैक्ट पे कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ये जो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टैक्टर था उसका जो आउटगोइंग टर्मिनल है एनसी कॉन्टैक्ट वाली, ठीक है, ये वाली, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हमें ऑफ indication Lamp में कनेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करते हैं और इस ऑफ indication Lamp को फेज सप्लाई दे देते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये जो हमारा indication Lamp था इसको फेज सप्लाई मिल गया। अब इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसमें कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो इस indication Lamp को भी फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई मिल गया, ठीक है दोस्तों। अब आते हैं दोस्तों हम रिवर्स ऑन indication Lamp पे, ठीक है। तो इसका wiring करना है। ये हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर है, ठीक है। अब यदि हमारा मोटर रिवर्स डायरेक्शन में चल रहा है तो वह इसी कॉन्टेक्टर के वजह से चल रहा है, ठीक है। ये कॉन्टेक्टर ही मोटर को चालू करता है और बंद करता है, ठीक है। तो ये जो हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर है इसी कॉन्टेक्टर का एनो कॉन्टैक्ट हमें इस्तेमाल करना है ऑन indication Lamp के लिए, यानी कि रिवर्स ऑन indication Lamp के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए ये जो एनो कॉन्टैक्ट है इसमें इनकमिंग पावर सप्लाई देना है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसमें कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो आउटगोइंग टर्मिनल है, यानी कि एनो कॉन्टैक्ट का आउटगोइंग टर्मिनल है, इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो रिवर्स ऑन indication Lamp है उसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा जो indication Lamp था इसको न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसमें कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो इसको भी फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई मिल गया। दोस्तों यदि आप इस Video का Pdf file डाउनलोड करना चाहते हैं तो उस Pdf file का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों उस Pdf file में आपको पावर wiring, control wiring और indication lamp wiring तीनों का तीनों मिल जाएगा, ठीक है। तो उस Pdf file का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां पे क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा जो फॉरवर्ड indication Lamp है इसका connection करना है, ठीक है। तो इसका connection करने के लिए हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है इसका एनो कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। अब इसके एनो कॉन्टैक्ट को इनकमिंग पावर सप्लाई देने के लिए हम यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इस एनो कॉन्टैक्ट में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो एनो कॉन्टैक्ट हमारा है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इस फॉरवर्ड indication Lamp में कनेक्ट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब इस indication Lamp को हमें न्यूट्रल सप्लाई देना है, ठीक है। तो न्यूट्रल सप्लाई के लिए यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसको न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा indication Lamp था उसका connection कंप्लीट हो गया, ठीक है। चलिए अब मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि ये जो हमारा indication Lamp है वो कैसे वर्क करेगा, ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये जो हमारा indication Lamp है अभी ग्लो नहीं कर रहा। क्यों ग्लो नहीं कर रहा? क्योंकि यहाँ पर हमारा जो एमसीबी था वो बंद है। तो इसको सबसे पहले हम ऑन कर देते हैं, ठीक है। जैसे हमने ऑन किया तो हमारा जो ऑफ indication Lamp था वो ग्लो हो गया। यहाँ पे मैंने बाकी indication Lamp को रिमूव कर दिया हूँ दोस्तों। यहाँ पे रिमूव इसलिए किया हूँ कि क्योंकि ये जो indication Lamp का सर्किट है वो आप अच्छे से समझ जाएँ, ठीक है। जैसे ही मैंने एमसीबी को ऑन किया तो हमारा जो ऑफ indication Lamp है वो ग्लो हो गया, ठीक है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो रिवर्स कॉन्टेक्टर है और जो फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है उसके ए वन टर्मिनल पे फेज सप्लाई नहीं जा रहा है। इसका मतलब हमारा जो दोनों कॉन्टेक्टर हैं वो ऑफ कंडीशन में, ठीक है। ऑफ कंडीशन में ये जो हमारा ऑफ indication Lamp है वो ग्लो कर रहा है, ठीक है। कैसे ग्लो कर रहा है दोस्तों देख लीजिए, यहाँ से पावर सप्लाई हमने इसको दिए हैं, ठीक है। यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। तो क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो होगा, ठीक है। यहाँ से फ्लो होते हुए इस एनसी कॉन्टैक्ट में चली जा रही है। ये हमारा फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है, ठीक है। ये भी एनसी कॉन्टैक्ट है और जो हमारा कॉन्टेक्टर है वो भी ऑफ है, ठीक है। तो क्या होगा, पावर सप्लाई आगे फ्लो होगा, आगे फ्लो होते हुए इस indication Lamp में चली जाएगी और जैसे इस indication Lamp को न्यूट्रल सप्लाई और फेज सप्लाई मिलता है तो ये indication Lamp ग्लो करने लगेगा, ठीक है। अब जैसे ही हम फॉरवर्ड पुश बटन को प्रेस करते हैं तो क्या होगा, हमारा जो फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर था वो ऑन हो गया, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर के ए वन टर्मिनल पे फेज सप्लाई मिल गया, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे मैं control wiring का एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसका एक्सप्लेनेशन मैं ऑलरेडी लास्ट Video में कर दिया हूँ। उस Video का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ पे आप क्लिक करके अच्छे से समझ सकते हैं control wiring के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो ऑन indication Lamp है वो कैसे ग्लो कर रहा है उसके बारे में देख लीजिए। देखिए यहाँ से हमारा जो indication Lamp का वायर है वो कनेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो होते हुए यहाँ पे चली जा रही है, ठीक है, और यहाँ पे आ जा रही है, ठीक है। यहाँ पर हमने एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ किए थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारा कॉन्टेक्टर था जैसे ऑन होता है तो ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनओ से एनसी बन जाएगा, ठीक है। एनसी बनने पे क्या होगा, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए ये जो हमारा ऑन indication Lamp है इसमें चली जाएगी, ठीक है। और ये जो हमारा ऑन indication Lamp है वो ग्लो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा जो स्टॉप पुश बटन है उसको हम प्रेस करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर प्रेस करते ही हमारा जो मोटर फॉरवर्ड डायरेक्शन में रन कर रही थी वो ऑफ हो जाएगी, ठीक है। तो ऑफ indication Lamp हमारा ग्लो होने लगा, ठीक है। अब हम यदि मोटर को रिवर्स डायरेक्शन में चलाते हैं यानी कि रिवर्स पुश बटन को जैसे प्रेस करते हैं तो हमारा जो रिवर्स indication Lamp है वो ग्लो हो जाएगा, ठीक है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर है वो चालू हो गई है, ठीक है। तो ये कैसे काम कर रहा है, तो देखिए यहाँ से जो हमारा indication Lamp का वायर है वो कनेक्ट है, ठीक है। यहाँ से पावर सप्लाई फ्लो हो रही है और ये एनओ कॉन्टैक्ट है, ठीक है। अब हमारा कॉन्टेक्टर स्टार्ट हो गई है, तो कॉन्टेक्टर स्टार्ट होने पर क्या होगा, एनओ कॉन्टैक्ट एनसी बन जाएगा, तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस indication Lamp में चली जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो जो हमारा indication Lamp है वो ग्लो हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। अब यदि किसी कारण से हमारा जो मोटर है वो रनिंग कंडीशन में ट्रिप हो जाती है तो क्या होगा, देखिए जैसे ही हमारा मोटर ट्रिप होती है तो क्या होगा, हमारा जो ऑफ indication Lamp है वो ग्लो हो जाएगी और जो trip indication Lamp है वो ग्लो हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों देखिएगा दोनों indication Lamp ग्लो होगा जब हमारा मोटर ट्रिप होगा। क्यों ग्लो होगा दोस्तों देख लीजिए, यहाँ पर हमने ओवरलोड रिले का एनओ कॉन्टैक्ट यूज़ किए थे, ठीक है। तो क्या हो रहा है दोस्तों देखिए, ये जो एनओ कॉन्टैक्ट था वो एनसी बन गया। कब बना, जब हमारा मोटर ट्रिप हुआ। तो क्या होगा, यहाँ से पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस indication Lamp में चली जाती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिए हमारा जो ऑफ indication Lamp था उसका connection हमने यहाँ से किए थे, ठीक है। तो ये जो वायर था यहाँ से चली गई। अब जो हमारा रिवर्स कॉन्टेक्टर है वो भी ऑफ है, ऑफ, और हमारा जो फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर है वो भी ऑफ है, ठीक है। तो यहाँ एनसी कॉन्टैक्ट इस्तेमाल किया गया है, तो पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए इस ऑफ indication Lamp में चली जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो इस प्रकार से हमारा जो trip indication Lamp है और जो ऑफ indication Lamp है वो ग्लो कर देगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हम reverse forward starter के लिए indication Lamp का connection करते हैं। I hope कि आपको ये Video पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये Video पसंद आए तो प्लीज़ इस Video पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस Video को देखने के लिए धन्यवाद।